हेलो फ्रेंड्स वेल्कम को ल्क एकेडेमी आज हम डिस्कस करेंगे करन्ट अफेर्स जुन थर्ड वीगे लेट्स डार्ट वित फॉस्ट न्यूज हमरी फॉस्ट न्यूज है कि अभी passado डीफेंस मिनिश्टि के द्वारा अमेंडमेंड किया गया है उनके सर्विष रूल्स के अंदर क्या किया गया है कि अभी तक जो आम फोसेस की जो सबसे बड़ी पोस्ट है चीफ आफ डिफेंस टाप सीडियेस उनके लिए कौन एलिजिबल था तो आर्मी एरफोर्स और नेवी के जो रीट करंट चीफ होते हैं उसमें उसमें जो सबसे एक्सपीरियंस परसन है वो डिफेंस टाप बन सकते हैं लेकिन अभी इस रूल के अंदर इस सर्वीस रूल के अंदर अमेंट किया गया है डिफेंस मिनिस्ट्री के तवारा उन्होंने क्या बुला है कि अभी चीफ डिफेंस टाप कौन बन सकता है तो आर्मी नेवी और एरफोर्स के जो रीटायर है उनमें से कोई भी परसन वो टिफ डिफेंस टाप बन सकता है लेकिन उनकी एज कितनी होनी चाहिए उनकी एज होनी चाहिए मैक्सिममम 62 वरलब जब तक वो पोस्ट के लिए अपलाई करे तब उनकी एज मैक्सिममम कितनी होनी चाहिए 62 और वो कब तक वो टिफ डिफेंस तब के पोस्ट के उपर रह सकते हैं जब उनकी एज होगी 65 की एज होगी तो जो रिटार्ड चीफ जो बिलो थस एज ओफ शिक्स्टी टू एज है उनकी आर्मी, नीवी और एरफोर्स के जो रिटार्ड चीफ हैं जिनकी एज 62 से कम हैं वो चीफ आफ डिफेंस तब के लिए 65 age तक तो अभी जो रूट है कि जो करणचीफ है उसमें सबसे एक्सपिरेंस परसन होता है वही chief of defense नभ बन सकता है उसमें अभी amendment किया गया है कि जो retired chief होगे army navy और एयर फोर्स के उसमें से कोई भी chief of defense नभ बन सकता है लेकिन उनकी एज 62 से कम होनी चाहिए और वो कब तक मैक्सिमम कितनी एज तक वो चीफ ऑफ डिफेंस अब बन सकते 65 एज राइट ओके तो मतलब तीन सन का टेन्योर होगा ओके अभी यह चीफ ऑफ डिफेंस टाब जो आम फोर्सिस के अंदर सबसे पहले चीफ ऑफ डिफेंस सब कौन फे जनर्रल वीपिर्ण रावत जिनका हेलिकाप्ट्र का क्रेशसिंग के अंदर निधन हो गया है रैट कि जो हेलिकाप्टर क्रेस ऑफ 12 के अंदर निलकिरी के को कुटी न्यूज है लेकिन बहुत ही इंक्पोर्टन न्यूज है फूर थे एक्जाम पॉएंट ऑफ यू ओके हमने नेक्स्ट न्यूज है कि अभी रिसेंटली 25 फांडेशन डे अफ दो बीम्स्टेक को सेलिब्रेट किया गया कहां पे धाका के अंदर अगर हम इस न्यूज के अगर हम बात करें तो बीम्स्टेक जब फॉर्म हुआ था जब यह ग्रूप की शुरुवात हुई थी तब यह ग्रूप के अंदर जस्ट चार कंट्री थी कौन-कौन सी बंगलादेश, इंडिया, सिलंका और थाइलेंड तब यह ग्रूप का नाम क्या था विस्ट एकोनोमिक कोपरेशन बंगलादेश, इंडिया, सिलंका और थाइलेंड और तब यह ग्रूप का नाम क्या था विस्ट एकोनोमिक कोपरेशन लेकिन 1997 के अंदर इस ग्रूप के अ कौन एड हुआ मियान मार् ओर यह गृूप का नाम क्या बना बंगलदेश इंडिया मयनमार सिलका थायलेंड एकोनॉ तो अभी इस गुरूम के अंदर 2004 के अंदर ये दोनों कंट्रीज एड हुई है तो अभी मीमस्टेक के गुरूप के अंदर टूटल कितनी कंट्रीज है बंग्मदेश, इंग्या, म्यानमार, सिलंका, थाइलेंड, नेपर और भूतन, टूटल साथ कंट्री का ये गुरूप है जो Bay of Bengal के आसपास की जो कंट्री है बहाँ पर एकोनोमिक कोपरेशन बना रहे हैं उसके लिए गुरूप बनाए गया है तो ये गुरूप 1997 के दर जब म्यानमार एड हुआ था तब ये बीमस्टेक बना था तब से लेके आज उसका 25 फाउंडेशन डे है इसके लिए उसका स presidency करता है ताकि उस एक साल के अंदर जितने भी मीटिंग्स होगी जितनी भी कुछ कुछ लेंए होगे वह कौन लेगा एक पुर्टिकुलर कंट्री कि जो प्रेशिडेंट है वो पर्टिकुलर साल के लिए वो पुर्टिकुलर गुरूप की तो ही बीमस्टेक गुरूप की 2022 22-32 के साल के लिए presidency किसके पास है Thailand के पास किसके पास है फ्रेंट्स थाइल के पास राइट और ताइलेंट ने अपनी प्रेशिदेंसी के लिए ठीम क्या रखी है prosperous, resilient and robust open beam stack prosperous, resilient and robust open beam stack यह थाइलेंट ने अपनी presidency year के जोरण यह अपनी थीम रखे कि वो यह थीम के ऊपर काम करेगा पूरे साल राइट बीमस्टेक की अगर मैं बात करो तो बीमस्टेक का हेड़कवाटर है ना फ्रेंज दो जार ग्यारा के अंदर धाका मंगलजेस के अंदर बनाया क्या का पर जहां पर यह जो सलेबरेशन हो रहा है ठाका के अंदर तो यह इतनी चीज़ आपको याद रखने पड़ेगी ओके और बिंस्टेक का फॉर्म कब हुआ था जब मैंना बोला ना कि 1997 के अंदर जब बैंकोक डिकलेरेशन हुआ न उसी डिकलेरेशन के दोरान बिंस्टेक का फॉर्म हुआ था मतलब परने जस्ट वीस्ट इकोनोमिक कोपरेशन ही था जब म्यानमार एड नहीं हुआ था लेकि 1997 के अंदर म्यानमार एड हुआ बैंकोक डिकलेरेशन के अंदर और तभी बिंस्टेक का फॉर्म स्टार्टिंग हुआ राइट ओके तो आइटिंग आपको इस नियूस के अंदर समझ में आया होगा ओक कि यहां पर मैंने हिस्ट्री ऑफ बिंस्टेक के बारे में लिखा है कि जैसे मैंने बताया कि बिंस्टेक की सुरुवात हुई थी जस्ट चार कंट्री से बिस्टेक बंगलेस इंडिया सिलंका थाइलेंड एकोनोमिक कोपरेशन लेकि 1997 के अंदर म्यानमार उसके अंदर एड हुए तब बिंस्टेक का नाम वियोफ मेंगल इनिसिटीव फूर्द मुर्टि सेक्टरियल टेक्निकल एंड एकोनोमिक कोपरेशन रखा गया फिर 2014 के अंदर बिंस्टेक का जो हेड़क्वाटर है वो कहां पर सब्सक्राइब धाका बंगला जिसके अंदर राइट ओक्यों आइ थिंग आपको इस नियूस के अंदर समझ में आ गया होगा ओके हमारे नेक्स्ट नियूस और फ्रेंड्स के ओम्निकार्ड बिकम तफर्स्ट अरे लाइसंस तो पीपी आई तो लॉंच कैस्ट विड्रोल अक्रोस तो ओल एटीम्स पांड इंडिया अभी इस नियूस के अंदर डिटेल के अंदर बात करें कि जो पेमेंट सोलूशन प्रोवाइडर ओम्निकार्ड है वो बिकम तफर्स्ट अरे मियाई लाइसंस्ट प्रिपेड पेमेंट इंस्टुमेंट तो लॉंच ऑप केश विड्रोल फैसलेटी यूजिंग रूपिय पावर्ड कार्ड फ्र उसके बारे मैं ... फ्रेंस प्रिपेड पेमेंट इस्टुमेंट विजिकली चार टाइप के होते हैं open ppi, semi open, closed और semi closed ये4 टाइप के घुरी प्रिपेड श्रिमन उस्टुमेन्ट बिजी कopersञे होते हैं ओपन सेमी उपन और सेमी क्लोस राइट अभी मेट कि सबसे पहले तो प्रिक्वर्ट के में इस्टुमेन्ट क्या होते हैं तो आप अपनी मॉबयल के अंदर चब रीचारच और हो जात करवाते हो मनलब prepared करते हो तब उसके बाद आप किसी के साथ बात कर सकते हो तो उसी तरह कि जो भी application जो भी company wallet service provide करती है राइट मतलब वो prepared payment instrument provide करती है wallet एक क्या चीज है कि आप उस wallet के अंदर पहले साथ पैसा डाल रहे हो और फिर उसी wallet में से आप पैसे को उसी पैसे से आप कुछ पर्चेस करते हो राइट कई जगह पर स्वाइब करते हो कुछ जगह पर पर्चेस करते हो कोई जगह पर आप ATM से पैसा निकालते हो लेकिन वो वालेट के अंदर पैसा होना चाहिए तब भी आप कोई नो कोई चीज कर सकते हो तो मतलब यह वालेट के अंदर पहले से पैसे डाल जो भी इंस्ट्रुमेंट के थुरू आप पहले से पैसे डाल सकते हो उस इंस्ट्रुमेंट को क्या बोलते है प्रिपेड पेमेंट इंस् काड क्रेडिट काड और डेबिट काड उसके बेस्ट एक्जामपल है क्योंकि फ्रेंड्स क्रेट काड और डेबिट काड में भी पैसा है राइट उसके अंदर पैसा होता है पैसा स्टोर है लेकिन उस क्रेट काड डेबिट काड की अंदर जीतने भी पैसा है ना वह आप कोई भी ATM के थुरू आप वीट्रो करवा सकते हो तो उस PPI को क्या बोलते है open BPI right semi open BPI कि इसको बोलते है कि जो PPI के नदर जो wallet के नदर जो पैसा है वो आप ATM से वीट्रो नहीं करवा सकते लेकिन आप point of set device POS device नाम सुना होगा कि जो petrol bomb के उपर जो आप swipe करवाते हो ना वो जो device के उपर उसको बोलते है POS device तो जो भी card के नदर जो पैसा है उस card का पैसा का यूज़ करके आप POS device के उपर वो swipe करवा सकते हो तो वो card वो card जो prepared payment instrument है उस PPI को कौनसा PPI बोलते है semi open है कि जो भी PPI को आप POS device के उपर swipe करवा सकते हो वो उस PPI को आप कौनसा PPI बोलते है semi open PPI कोई भी जो कोई भी अभी देखो ऐसा नहीं होता कि debit card और create card या POS के उपर swipe करवा सकते हो कि यह जो omni card है जो यह news के अंदर है यह omni card वो क्या है एक payment solution provider है आप उसका एक card purchase कर सकते हो उसका एक particular card आता है जो एक particular payment service ही provide करवाता है कि उस card के अंदर आप उसके wallet के थूप पैसा डाल सकते हो और उस पैसे का आप use कहां पे कर सकते हो POS device के उपर अभी तक यह omni card कि जिसके अंदर जो भी पैसा store है वो उसका use आप कोई भी POS device के उपर कर सकते थे कोई भी merchant के वहाँ पे अगर आपको कोई जगा पे card swipe करना है तो आप आप कर सकते थे लेकिन अभी तक है यह omni card का जो card आता है उसके अंदर जो पैसा है वो आप ATM से पैसा विट्रो करने के लिए use नहीं कर पाते थे लेकिन अभी RBI ने उसको license ही दिया है कि तुम्हारा जो card है वो card के माध्यम से उसके अंदर जो पैसा store है तो उस पैसे को आप ATM के माध्यम से वो विट्रो भी करवा सकते हो तो अभी तग omni card हो ना मुस्ट जैमी open category के अंदर था अभी वो कुन से category के अंदर आ गया है open category के अंदर और अभी तग open category के अंदर जो PPI था ना वो उसके अंदर जो bank के द्वारा जो issue किये गए है जो credit card और debit card उसी का आप use करके कि पैसा बीटो करवा सकते थे ATM में लेकिन omni card वो पहला ऐसा company बना है कि जो non bank issued card है omni card वो पहला इसा payment solution provider बना है कि जो non bank issued card है और उसका use ATM के माधियम से पैसे को withdraw करने के लिए use होने वाला है तो बहुत important news है right close PPI किसको बोलते है close PPI उसका based example है कि एक gift card gift card जो for example आप reliance trend के अंदर जाते हो shopping करते हो बो लोग आपको एक card provide करते है और card के अंदर कुछ money store करने को बोलते है कि भाई आप इस card के अंदर 500 रुपिया 1000 रुपिया store करके रखो ये card का use करके आप हमारे mall में से कोई न कोई swapping कर सकते हो लेकिन वो card दूसरी जगह पे आप swapping करने के लिए काम में नहीं आएगा तो ऐसा PPI कि जो particular खुद के platform के उपर ही use हो सके तो ऐसा PPI को कौन सा PPI बोलते है close PPI semi close क्या होता है उसका best example है phone pay PTM यह जो phone pay और PTM के wallet के नदर जो पैसा होता है अब दूसरी जगहा पर transfer भी कर सकते हो लेकिन वहाँ से आप पैसा withdraw नहीं कर सकते हो ओके तो ऐसे PPI यह जो आपके Amazon wallet के अंदर phone pay के अंदर PTM के नदर जो पैसा होता है आप दूसरी जगहा क्या बोलते semi close जिसको आप withdraw नहीं कर सकते हैं लेकिन transfer कर सकते हो ओके तो आपको समझ में आया तो अभी तक semi open category का था और वो अभी कौन से category के अंदर आ गया है open PPI के अंदर ओके और यह पहला non bank issued open PPI है कि जो RBA के त्वारा उसको license दिया गया है कि अभी आपके card से ATM से पैसा भी विट्रो होगा okay okay I think आपको इस न्यूश को नहीं समझ में आया होगा okay हमारी next न्यूश और फ्रेंड्स के अभी रिसेंट्ली एक portal launch किया गया है राष्ट्य पूरसकार portal और उसका theme रखा गया है राष्ट्य पूरसकार राष्टका गौरव राष्ट्य पूरसकार राष्टका गौरव राष्टका गौरव यह उसका theme रखा गया है एक portal की बारे में बात करें कि government ने अभी एक launch किया एक राष्ट्य for the various national awards under the one platform which is included by the government of India कि राश्टी पूरसकार पोर्टल बनाने का government का मुख्या है तो यह है कि इस पोर्टल के माध्यम से एक citizen वो individual को या फिर organization को nominate कर सकता है for the national awards अभी कौन-कौन से award के लिए एक particular citizen individual को और organization को nominate कर सकता है अगर हम उसके बारे में देखे तो यहाँ पर जो currently जो nomination और recommendation जो available है इस पोर्टल के उपर आप कौन-कौन से award के लिए कौन-कौन से nation award के लिए एक particular person को या फिर particular organization को nominate कर सकते हो अपने choice के जो person होते है for example आप पदमश्री award आपको लगता है कि यह person को मिलना चाहिए तो आप यह portal के उपर जाके उनको nominate कर सकते हो अपनी choice को यहाँ पर nominate कर सकते हो इस portal पर जाके राइट तो for example यहाँ पर कितने awards के लिए आप nominate कर सकते हो particular person को और organization को यहाँ पर मैंने list out किया है कि अगर आपको padma awards, padma awards के अंदर padma sri, padma buchan, padma buchan सभी आ गए तो उसमें अगर आपको कोई लगता है कि यह person को यह organization को padma sri award मिलना चाहिए padma buchan मिलना चाहिए, padma buchan मिलना चाहिए तो आप यह portal के जाके उनको nominate कर सकते हो तो nomination कब तक open है उनके लिए 15 September 2022 तक अगर आपको लगता है कि कोई person को यह award मिलना चाहिए तो यह 31 July 2022 तक आप इसको nominate कर सकते हो तेंजिंग नौर्गे नेस्टल एडवेंचर अवर्ड आपको लगता है कि कोई person कि जो बहुत ही एडवेंचरे से उसने एडवेंचर के अंदर बहुत सारे अच्छे अच्छे records तो तो यहाँ पर उनको आप nominate कर सकते हो कब तक 16 June 2022 तक अगर आपको लगता है कि किसी की life को सेव करने के लिए बहुत ही बड़ा कदम उठाए था उनको यह अवर्ड मिलना ही चाहिए अगर आपको लगता है कि किसी को आपको यह अवर्ड मिलना चाहिए तो यह अभी तक इसी अवर्ड के लिए आप कर सकते हो जीरे जीरे से यहां भी दूसरे अवर्ड को भी एड किया जाएगा राइट लेकिन राष्टी पूरसकार पूर्टल अभी कर्मेंट ऑफ इंडियन बनाया है कि यहां भी सिटीजन पाटिसिपेट कर सकते हैं अपने चोईस को नॉमिनेट करने के लिए ओके ओके आपको इस न्यूस के इंडर समझ में आया होगा हमारी नेक्स्ट न्यूसर फ्रेंड्स के अभी रिसेंटली जो हमारी इंडियन मिनिस्टर है डॉक्टर जीतेंदर सी हमाना रिलीज किया है सेकेंड एडिशन ओफ नेस्डा 2021 अभी इस न्यूस के अंदर क्या है अगर हम उस इस डिलेवरी असेस्मेंट 2021 लॉंच किया गया है किसके द्वारा डॉक्टर जीतेंदर सी जो हमारे मिनिस्टर ऑफ स्टेट है कौन्से मिनिस्ट्री के मिनिस्ट्री ऑफ पर्सोनेल पब्लीक रिविंसीज एंड पेंशन के मिनिस्ट्री ऑफ पर्सोनेल पब्लीक रिविंस क्या होता है national e-governance delivery किसके बारें बात हो रही है for example कि एक particular state है एक particular state है कि जिसने एक website बनाई है जिसका एक website है और यह website के उपर वो कोई भी information देना चाहता है वो यह website के उपर upload करता है तो यह website कि इतनी easy to use है कि कैसा information कैसा content provide करता है particular citizen को तो उसको बोलता है कि state government की e-governance capability कि वो state government ना किसी के साथ physical content किया बीना यहाँ पर सबको information provide कर रहा है मतलब यह particular state government की e-governance capability बता रहा है तो यह यहाँ पर ranking प्रोवेड की गई है state government को identity government को central ministry को कि वो अपने portal का अपने service का किस तरीके से वो e-governance के अंदर use कर रहा है तो national e-governance service delivery assessment 2021 वो अभी उसका result यह दॉक्टर टेचंदर सीने अभी release किया है वह यह जो result बनाया है वो किसके दरा बनाया गया है department of the administrative reforms and public grievance जो कौन से ministry के अंदर काम करती है ministry of personal public grievances and pensions के अंदर तो department of administrative reforms and public grievance यह जो report है ना 2019 से बनाती है मतलब first edition कब launch के अंदर यह second edition 2021 का है third edition कब आएका 2023 के अंदर right तो आपको I think यह पहले page के अंदर clear हो गया होगा कि यह जो assessment है national e-governance services delivery assessment वो क्या है कि particular state particular engineering territory particular central ministry वो अपने portal का अपने services को किस तरीके से citizen को बीना physical contact वो अपना information अपनी माहिती वो citizen तक पहुंचाती है वह उनकी e-governance capability कैसी है यहां पर उनका assessment चलता है ओके चल अभी friends यहां पर जो ranking provide की गई है ना वो ranking किस तरीके से provide की के पहले मैं उसके बारे में बात करूँ तो यहां पर total देखो states और union territory को एक ranking दी गई है कि states और union territories वो अपने जो पोर्टल से अपनी जो website है वो किस तरीके से उन्होंने design की है उसके अलवा यहां पर state और union territory को वो लोग किस तरीके का उनका service portal है वो जो service provide करते है उनका portal कैसा है उसके business के उपर यहां पर उनको ranking provide की गई है third ranking है कि जो central ministry का website उसका जो portal है वो कैसा information provide कर रहा है कितना easy to use है तो उसके बारे में यहां पर ranking provide की गई है और fourth ranking है कि center ministry के दोड़ा जो services provide की जाती है राइट वो services का portal कैसा है वो उसके बारे में यहां रेंकिंग प्रवड़ की गई है और जो यह ranking के लिए जो states और union territory को जो category के अंदर बाटा गया है वो category के अगर मैं बात करू तो यहां पर देखो group 1 के अंदर country state को सामिल क्या गया है neighborhood or hill state के अंदर north east और hill state को group 2 के अंदर unit um उन्क रेटेज को सामिल क्या गया है group 3 के अंदर group A वाले state को और group 4 के अंदर group B वाले state को group 3 का ही सब category है अभी यह जो category के अंदर states को बाटा गया है न वो category actually जो good governance index था ना जो इंडियन government के त्वरा लॉंच किया गया था 2021 का good governance index उस good governance index को जब लॉंच किया था government ने तब government ने यही groups के अंदर states को बाटा था तो यहाँ यहाँ पर आपको गर्मेर्क क रहेगा कि客 रीक अंदर जो यह जो ग्रूप ए है वह उसके अंदर गरूम VAN से स्टेट है और ंदर जो ग्रूप भी है उसके अंदर यह जह पको आपको एक बार क्सथ पता करना था अ कि आपको जु investments इंडेक्स 221 के अंदर निए जो गर्व फ्री के अंदर जो गर्व के अंदर और कौनकोनसे स्टेट है और घ्रुब्व के अंदर इपर और जैने को मेर्ज टीत चार टीबल के अन्दर चार अलग-और रैंकिंग किस की है वो मैंने यहाँ पर आपको बताया है कि यहाँ पर देखो कि for example एक state की जो website है state का जो portal है for example हमारा जो गुजरात का जो portal है मारू गुजरात राइट यह मारू गुजरात जो हमारा website है वो कितनी information कैसी information प्रोवाइड कर रहा है यहाँ पर चार parameter की उपर उनको इवोलिट किया गया है कि एक particular state की website एक particular state का portal वो जो information प्रोवाइड कर वारा है वो कितना accessible है उसके अंदर जो content वो कैसा है कितना वो particular website और particular portal वो इस of use है कितना easy है उसको use करना उसके नदर जो information प्रोवाइड की जारी हो कितना information security को follow कर रहा है privacy उसके अंदर maintain हो रही है जो उसको operate कर रहा है उसको right तो यह जो चार main parameters है उसको ध्यान में रखके यहाँ पर particular state और unit territories के जो website है उनका जो portal है उनको ranking दिया गया है तो यह चार parameters के according सबसे टॉप पे सबसे टॉप में ये ग्रूप वन कैटेगरी जो नौर्ट इसन स्टेट और हिली स्टेट के दर सबसे अच्छी website कि इसकी है नागा लेंड की न्यूंड इंट इसका टेगरी के जょकुकल इसके जो service portal है उनको rank forward गया कि for example कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ एक पार्धी ज़िएयर सभी कोजा ने ये मीटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का एक portal के उपर वह कितनी लोग इसके अंदर एंडोल हो चुके उनको किया क्या फैसिलिटी मिलती है वो रियर टाइम इंफरमेशन यहां पर प्रोवाइड होती है तो यह राइस्तान गवर्मेंट की पर्टिकुलर सर्वीस है कि बेटी बचा बेटी पड़ा उसकी उसकी सर्वीस है और उसका उसने पोर्टल बनाया है तो सर्वीस का पोर्टल कॉंसे स्टेट का सबसे अच्छा है तो उनको यहां पर रेंकिंग दिया गया है तो सबसे नौटिशन स्टेट और हिली स्टेट के इंदर सबसे अच्छे सर्वीस का पोर्टल की कॉंसे स्टेट का है मिगालाय का मिगालाय की जो सर्वीस है उसके जो प सब्स children होने का में वजह है यह उसकी जो सर्वीस है बचाव मेरा वही है उसका जो पोर्तल हो पुरी इंडिया के सबसे अच्छा सर्विस पोर्तल है रॉट ऑके कि और पर सेंट्रal मीनिस्ट्री को रेंकिंग दी गई है सेंट्रal मिनिस्टर की website उसका portal वो कितनी information कैसी information provide करवा रहा है कितनी easy to use है उसका portal उसके बारे में बात करें सबसे अच्छा सबसे easy to use सबसे अच्छा content कौन से ministry provide करती है home affairs उसके बाद rule is open की ministry और उसके बाद education ministry राइट और यहां पर वो ministry के services के portal है उसके बारे में बात किए गई है तो यहां पर जो finance ministry का जो एक service है service portal है central public procurement portal central public procurement portal कौन से ministry का है finance ministry का तो यह portal को यह फिर्स number दिया गया है यहां पर कितना trade होता है इंडिया के अंदर हरोज कितना होता है daily business के उपर एक second में यह 5 मीट के बाद 10 मीट के बाद कितना trade हुआ concert हुआ real time information यहां पर provide होती है कहां से सबस्यादर trading होता है कहां पर सबस्यादर हम export करवाते हैं और राइट वो सभी चीज़ एक ही portal पर यहां पर finance ministry का एक portal है central public procurement portal राइट तो यह portal के उपर अंदर यहां पर states को divide किया गया कुण से index के according तो गुड़ governance index के according यहां पर divide किया गया है और किसका first number आया है वो आपको जान में रखना है okay हमारी next news है friends कि अभी recently कि fourth खेलो इंडिया youth games 2021 अभी खेला गया था उसका result आ गया है right तो यह जो fourth खेलो इंडिया youth game वो host कि इसने किया था हर्याना ने और उसको topic कि इसने किया हर्याना ने right खेलो इंडिया youth games के अगर हम में बात करो तो यह दूरा 17 के अंदर government के तबरा announce किया गया था कि वो खेलो इंडिया youth game और खेलो इन university games खेलेगे right यह तो 2018 के अंदर इसका first edition हुआ था और first edition भी हर्याना ने जीता था right और यह fourth edition भी अभी हर्याना जीता मतलब हर्याना टूटल दूसरी बार यह खेलो इंडिया youth game जीता है right और हर्याना के टूटल कितने 52 गोल मिलन जीते है उसके बास second नमर पर महारास जिसने 45 गोल मिलन जीते है और करना डगाने कितने गोल मिलन जीते है 22 और third number पर है right हमने कुछ दिनों पहले खेलो इंडिया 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 गेम्स के रिजल्ट क कि इसने किया था उसको स्पॉंसर करने वाले था SBI और पंजाब निशन में ये दोनों बैंक्स ने उसको स्पॉंसर किया था राइट ओके यह फोर्ट एलिशन ऑफ के लिए यूद्गेम के अगर मैं बात करूं तो टूटल उसके अंदर आंटेशार 500 प्लियर ने पांटिस 25 स्पॉर्स के ले गए थे टूटल आंटेशार 500 प्लियर्स ने पांटिसिपेट किया था रहे ओके और यहां पर जो टॉफ फाइक का जो स्टेट से अगर मैं उसकी बात करूं तो सबसे ज़्यादा मेडल हरियना ने मेडल तो नहीं सबसे ज़्यादा गोल मेडल किसे नीते है हरियना ने महरास 45 सेकंड नंबर पे करनेडा का 22 थर्ड नंबर पे फूर्थ नंबर मणीपूर 19 और फीट नंबर पे केरला अठारा मेडल अठारा गोल मेडल के साथ तौफ आई के अंदर है और सबसे लास्ट किसका आया है मिकल आया जिसने एक भी गोल मेडल नहीं जीत यह पर मैंने दिखाए कि खेलो इंडिया कि अगर मैं बात करूं तो फॉर्मल ही खेलो इंडिया स्कूल गेम की तharिके से यह जाना जाता था और खेलो इंडिया स्कूल गेम दो 17 के अंदर कर में दोरा अनॉंस किया गए थे और फिर उसको दो पार्ट के अंदर डिवैड कि गया एक तो खेलो इंडा यूथ गेम और खेलो इंडिया इनिवर्सिटी गेम राइट और दुदर अठारा के अंदर फिर्स्ट एडिशन दोनों का खेला गया था ओके हमारी नेक्स्ट दूसर फ्रेंड्स के अभी रिसेंटली वर्ड कॉम्पेटिवनेस इंडेक्स लॉंच क द्वारा वल्ट कॉम्पेटिवनेस इंडेक्स लॉंच किया गया था और यह 34 एडिशन था तो उस इंडेक्स के अंदर इंडिया का रेंग कौन से आया है इस बार 37 आया है लास्ट टाइम कितना आया था 43 तो इंडिया ने छे स्थानों का इंपूरिमेंट किया है तो सब अधम्रे लिखरल ratchet का government efficiency कैसी है ठीकृति की business efficiency कैसी है और द्वारा इंडियी पिसली का कि इसा है तो इन्वार्क नहुनिक सबस्था है toormd इसको टॉप किस ने किया है तो किम 대박 द्टम की अंब क्या है जो अलग-अलग जो factor है उसके अंदर जो इंडिया का performance क्या चाहिए अगर मैं उसकी बात करूँ तो तो economy performance के अंदर इंडिया का rank 37 था last time अभी इस बार कितना हुआ है 28 government efficiency के अंदर इंडिया का last time rank था 46 इस बार कितना हुआ है 45 business efficiency के अंदर इंडिया का last time rank था 32 अभी कितना हुआ 23 और infrastructure के अंदर इंडिया का last time भी 49 rank था इस बार भी 49 rank हुआ है राइट ओके और इंडिया का जो Asia Pacific Group के अंदर टोटल पंसा नंबर है 11 नंबर है इंडिया इस हैस रेंक 11 ओन पियर ग्रूप ranking Asia Pacific 2022 जो Asia Pacific Group है उस में इंडिया का 11 रेंक है और overall 37 रेंक है राइट ओके कौन से संसा के द्वारा इंडिया के द्वारा कौन कौन से फेक्टर का सिर किया गया है और फेक्टर के अंदर पर्टिकुलर इंडिया का पर्फोमेंस कैसा है लास्ट यह और इस साल वह आपको जान में रखना है ओके हमारे नेक्स न्यूजर फ्रेंड के अभी रिजेंटली एक नया ग्रूप बनाया गया है I2U2 यहां पे नया ग्रूप बनाया गया है तो इस ग्रूप के अगर हम बात करें तो कि अब रिसेंट ले एक नया ग्रूप बनाया गया है उस ग्रूप का नाम है आई टू यू टू मतलब दो बार ऑ मतलब इंडिया और इजरेल और दो बार यू मतलब यूस और यूय यहांपर यू टू और इन अई टू- को एक दूसरा नाम भी दिया गया है वेस्ट एसियन गौड इसको दूसरा नाम भी दिया गया है तो अभी रिसेंट टिंग इंडिया, इसराइल, यूएस और यूए के त्वारा एक ग्रूप बनाए गया है फूरता इकोनोमिक कोपरेशन के लिए इसका दूसरा नाम है वेस्ट एसियन कॉर्ड यूए चारों कंट्री वेस्ट एसिया से बिलोग करती है और ये चार कंट्री इसके लिए कॉर्ड और आपको इसके माध्यम से एक और रिवीजन करना है कि एक और ग्रूप का नाम भी है जिसका नाम है कॉर्ड कॉर्ड ग्रूप के अंदर कॉर्ड कॉर्ड मेंबर होते है तो इंडिया यूएस चापान और ऑस्टेलिया इंडिया यूएस चापान और ऑस्टेलिया एक कॉर्ड ग्रूप के मेंबर है तो आपको जस्ट एक प्रिस्टन आ सकता है कि कॉन से ऐसी दो कंट्री है कि जो कॉर की मेंबर भी है और वेस्टेशन कोड की मेंबर भी है तो इंडिया और यूएस ये दो कंट्री के जो कोड की मेंबर भी है और जो वेस्टेशन कोड है उसके भी मेंबर से राइट ओके तो ये जो ये वेस्टेशन कोड जो आई टी यूटू जो गुरूप बना है उसकी पहली सब्सक्राब्स के तो सब्सक्राइब इस नॉर्मल नियूज कि आपि तो इन्ट के इंटर में resolved कौन-कौन है राइट और यह ग्रूप कौनसे एग्रीमेंट के अंडर में बनाए गया है तो यह ग्रूप है ना अब्रहाम अकोड एग्रीमेंट के अंडर में बनाए गया है कौनसा एग्रीमेंट है अब्रहाम अकोड अब्रहाम अकोड एचुली यह वही एग्रीमेंट है कि जहां पर US ने 2021 के अंदर इस्राइल और UA के बीच में संधी करवाई थी बैले इस्राइल और UA एक दूसरे के अंदर ट्रेड नहीं करते थे लेकिन US ने उन दोनों के बीच में संधी करवाई थी और फ्री ट्रेड एग्रिमेंट साइन करवाई था तो यहीं जो एग्रिमेंट US ने इस्राइल और UA के बीच में करवाई था उस एग्रिमेंट को बोलते है अबराहम अकॉड और उसी एग्रिमेंट के अंदर में ये ग्रूप बनाया गया है अबराहम अकॉड के राइट ये रहा अबराहम अकॉड तो आपको just इस exam point of view से कि इट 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 गुरूप के अंदर member कौन है उसकी फर्स्ट ताइम प्रेसिदेंसी कौन समभल रहा है उके उसका दूसरा नाम क्या है कौर के member कौन है और कौन से agreement कौन से accord के अंदर में बनाए गया है वो भी आपको जन में रखना होगा और यहाँ पर आप स्टेटी फैक्स भी यहाँ पर देख सकते हो कि प्राइम मिनिस्टर नरेंदर मोदी जो इंडिया के प्राइम मिनिस्टर नरेंदर मोदी इस meeting के अंदर स है कि हमारी नेक्स्ट न्यूस है कि अनिंप्लेमेंट रेट वो लिप्स टू एट पेंट टू परसेंट इन जानिवर एटू मार्स जोजर बाइस और यह डेटा किस से निकला है नेशनल स्टेटिस्टिकल ओफिस एनेसो के द्वारा राइट इस न्यूस के अंदर हम डीटे न्यूस है मार 2022 के क्वार्टर का है तो इwość पिरियूडीक लेटर्वर फोर्फ शर्वे्ट वह क्वार्टर के उप्रक्रेश्टिक के अपर ऑफिस्ट इतिकल और ही लाउंच करती हूँ जुर्टर्ए मार 2022 कवार इस तहीं मार 2022 के क्वाटर तो प्रडेट चे देटा है पिरि यह जो periodic labor force survey है उसके अंदर तीन data launch करती है quarterly business के उपर एक तो है unemployment rate और एक है worker population ratio और एक है labor force participation rate labor force participation rate सबसे पहले तो मैं बात करूँ कि labor force क्या होता है क्योंकि labor force survey किया जाद है तो labor force क्या होता है तो labor force किसको बोलते है friends तो labor force के अंदर जो employed people है वो तो आते ही है लेकिन जो unemployed है अभी unemployed तो छोटा बत्चा भी होता है लेकिन जो eligible है जो graduate है जो eligible है जिसने job के लिए apply किया है लेकिन उसको job ने मिल रही है तो उन लोगों को unemployed बोलते है तो जो employed people तो है labor force के अंदर लेकिन जो unemployed है जिसने apply किया है लेकिन उसको job ने मिली है वो भी labor force में count किया जाएगा तो यहाँ पर सबसे पहले जो data है कि जो unemployment rate वो unemployment rate क्या होता है कि for example labor force के अंदर total पचास करोड परसान है labor force के अंदर total कि इतने लोग है पचास करोड जहाँ पे employed लोग भी आए और unemployed लोग भी आए गए और उसमें से unemployed कि इतने for example उसमें से 10 करोड unemployed है तो यहाँ पर जो 10 upon 50 जो rate मिला आपको तो यह क्या हुआ unemployment rate राइट तो यहाँ पर unemployment rate जो जानी वारी से दूजर जानी वारी और मार्स जानी वारी से लेके मार्स 2022 का जो यह quarter है उसके इंदर unemployment rate कितना रहा है 8.2% जो यही unemployment rate जानी वारी से मार्स 2021 के क्वाटर के इतना था 9.3% मतलब unemployment rate कम होए last quarter last year के same quarter के according मतलब unemployment rate कम हुआ है मतलब इंडिया ने ज्यादा implement पूरवाड की है और अगर हम October 2021 की comparison करें तो October 2021 के नदर unemployment rate कितना था 8.7% तो इस January 2022 के जो quarter के नदर unemployment rate कम हुआ है जो अच्छी बात है पता चला कि क्या होता है unemployment rate ओके अगर मैं यहाँ पर मैंने overall unemployment rate की बात की अगर मैं बात करूं कि particular female के अंदर unemployment rate कितनी रही है female population के अंदर 10.1% जानीवार से लेके मार्ट उधर बाइस के quarter के अंदर milk category के अंदर unemployment rate कितनी हुई है तो इसके 7.7% 7.7% जानीवार से लेके मार्ट उधर 22 के quarter के अंदर right okay दूसरा data है कि labor force participation rate labor force participation rate मतलब क्या हुआ कि total population for example total population 130 करोड की है total population कितना करोड की हमारी इंडिया के 130 करोड के उसमें से labor force के अंदर कितने लोग है तो यह जो rate है हो क्या हुआ labor force participation rate तो labor force participation rate वह जानीवार से लेके मार्ट उधर 22 के quarter के अंदर कितना था 47.3% जो same quarter 2021 के अंदर कितना था 47.5% जानीवार इसे मार्ट उधर 21 के याद रखना पड़ेगा ओके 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 यहां पर तीसरा डेटा है वर्कर पॉप्विलेशन रेशियो तो वर्कर पॉप्विलेशन रेशियो क्या होता है कि जैसे अनिप्लेमेंट रेट के लिए हम रेफरेंस लेते थे लेबर फोर्स के अंदर 50 करोड है उसमें से 10 करोड यह तो यह रेट लेट हुआ उसी तरह के लेबर फोर्स के ऐंदर 50 करोड लोग है और उसमें से 40 करोड लोग वह इंपलोई हैं तो वह वर्कर पॉप्विलेशन रेशियो परसेंट था और जानिवारे ऑक्टोबर से इसने में 2021 के बात करें तो 43.2 परसेंट था यह तीनों तीन दीटा पीरोडिक लीबर फूर्स सर्वे के अंदर निशनल चेटेशिकल ऑफिस के द्वारा क्वार्टरली बिजिस के उपर लॉंच किया जाता है राइट ओके और यहा दो धgis का मतलब क्या है तो यहां पर कनल के उपर करते हैं और यह देटा को मेजर करते हैं और यह a da का के रहाता है करंट वीक स्टेटस के अकोडिंग करंट वीक स्टेटस का मतलब कि यह फॉर एक्जांपल पांच आ साथ सब्सक्राइब कंपनी के अंदर वो लोग गए यह तीनों तीन चीज को मेजर करने के लिए तो यह करंट वीक सेटस मेथड का यूज करेंगे मतलब यह जो पास्ट जो साथ दिन के अंदर जितने भी लोग अनिंप्लोइड है वह अनिंप्लोइमेंट रेट में आएगा जितने भी लोग काम कर रहे है वह वर्कर वापूरेशन रेशियो में आएगे जितने भी लोग लेबर फोर्स के अंदर है वो लेबर फोर्स पार्टिशिमें रिट मैं रहेतलब सफनोग कृश्येयर जाता है शॉह समय नहीं लिया जाता कि फूरे सब्सक्नूरी पूरे सão साब है क्याहरन सब्सक्राइब करके 5704 अपनोड हासी का सर्वे किया गोरी निकाला इस एन अ Dong यह देटा दोड़ा 17 सा निकालती है यहां पर तीनों तीन की डेफिनेशन मैंने आपको वैसे बता ही है और यहां पर मैंने लिखी भी है ओके आपको यह पुरी दिन यह पुरा न्यूस के बारे में समझ में आया होगा ओके है हमारी नेक्स यूसे फ्रेंज के अभी रिसेंटली दिली का जो इंदी रगांती इंटनेशाइब एरपोर्ट है वो बना है बेस्ट एरपोर्ट इंडिया एंडिया एंड साउथ एसिया अभी एक अवर्ड अनौन्स किया गया वर्ल्ड एरपोर्ड और कौनसी कमपनी के द् जो 2,2 एंडिया था उस वर्ल्ड एरपोर्ट अवर्ड के अंदर तॉप किसने किया हमाद इंटर एंटरेंशाइब ऐरपोर्ट को है हमाद इंटरेंशाइर एरपोर्ट है वो फेर्ला जो चापां से लिजोकरता है ऑर फर्लम Report करता है और फर्लम इंड्स और पर सिंग्गा एैडिया का जो एयर्पोर्ट है इंडिया गान्दी इंटरैसारइड एयर्पोर्ट जो दिल्ली बिलों करता है वो 37 नबर पर है 37 नंबर पर है और इंडिया और सम Count labeling अपर यूट का सब्सेकल साह sería और इंडिया गांदी इंटनेशर्ट अएरपोर्ट वे एंडिया का और इस्यका सब्सेट्व एरपोर्ट भी है लाल फो सब्सक्राइं लेकिन हम नॉइंट्यव गर साल च इंटोटल एंटिया के बंद्र अटक्ड forwards पे बेंडी नों केंपी गुल इंटरेशन एरपोर्ट 61 नंबर पे हितराबाद का राजीव गांधी इंटरेशन एरपोर्ट 63 नमबर पे मुंबे का सारा पर सीवाजी एरपोर 65 नमबर पे तो टॉप हंडिड के नदर चार एरपोर्ट है टॉप 50 के नदर एक एरपोर्ट है राइड ओके अगर मैं स्काई बात कर बाद करो्थ है 1999 से स्काइट्रेक्स हर साल एरपोड ओर लांच करता है और एरपोड ऑब लांच करने वाली एक मातरसथ अंसाइस्काइट्रेक्स राइट तो यह साल के अंदर एक बार यह बहुत ही इंपोर्टन नीज है ओके तो यह आपको आपके पॉइटे बोट ही इंपोटन नहीं पे अलग अलग के को याद रखने की जरूवत नहीं है लेकिन वर्ट का बेस्ट एरपोर्ट कौन सा है इस यह शाओ इस एसिया और इंडिया का कौन सा है टॉप आपको याद रखना है एक इस नियूज्ग से इंदर समझ में आया होगा स्काइटेक्स से अगर मैं बात करूं तो स्काइटेक्स एचुली स्पेशालिस्ट है रिसर्ट्स एंड क्वालिटी एडवाइजर्स टुदा एयर ट्रांसपोर्ट इंडेस्ट्री के अंदर में उसके सियो कॉन है एड़वर प्लेइस्टेड उसका एस्टाब्रिस टेक्नोजी का यूज किया था तो उस इनिसीटिव को यहाँ पर यूनिस्ट को का अवर्ड मिला है तो अगर हम इस न्यूज के अंदर डीटेल के अंदर जड़जा करें तो कि मिनीस्ट्यों एट्यूकेसन का एक इनिसीटिव है कि जिसने इन्फर्मिशन कोम्णिक्रिशन यूज करके स्कूल एजुकेशन के अंदर कुछ इंप्रूमेंट लाया है तो उस इनिसिटिव को यहाँ पर यूज को एक अवड मिला है तो यह इनिसिटिव कॉन साइब से पहले तो मैं बात करूँ तो यह इनिसिटीव है PMEV यह इनिसिटीव कॉंसी संसा के दोरा लॉंच किया गया था सेंटर इंस्टीट अफ देट्यूकुशन टेक्नोजी सीट के दोरा एक लॉंच किया गया था और यह जो इंस्टीट्यूट है वह NCIT के एक यूनिट है NCIT का फुल्फार्में नेस्टन काउंसिल अफ दो एज्यूकुशन रिसर्च एंड ट्रेनिंग और वह कॉंसें डिपार्मेंट में हैं डिपार्मेंट तो स्कूल एज्यूकुशन में काम करता है तो मिनिस्टीव एज्यूकुशन टेक्नोजी के दोरा यह PME विद्या लॉंच किया गया था 2020 के अंदर तो उसने information टेक्नोजी का यूज किया था स्कूल एज्यूकुशन के अंदर तो इसके लिए उसको यूनिस को अवर्ड मिला है 2021 का अभी यह PME विद्या के अकरम बात करें तो PME विद्या के अंदर एचुली टूटल 12 PME विद्या लिट्वी चैनल यहां पर बनाए गए थे कि जहां पर COVID के दोरान जब स्कूल बन थे तब जो स्कूल स्टूडेंट से उनका पढ़ना खराब ना हो वो गर बैठे बैठे भी पढ़ सके इसके लिए यह संसा के द्वारा C8 संसा के द्वारा एक इनिसिटीव लिया गया था कि 12 PME विद्या लिट्वी चैनल के उपर यहां पर जो अलग-अलग सब्जेट के कोर्सी से यहां पर दिखाई जाते थे TV के उपर उसके अलबा टीवी चैनल के उपर ही नहीं के 397 डेडियो स्टेशन के उपर भी यहां पर लेक्चर्स को पड़ाया जाता था तो यह PME विद्या जो यह संसा के द्वारा के द्वारा जो लॉंच के द्वारा बीस के अंदर जहां पर इंफ्रमेशन कॉमिडिकुशन टेक्नोजी का यूज किया गया है तो इस इनिसिटिव को यहां पर यूनिसको का यह अवोड मिला है और एक इविद्या किसके तरह लॉंच के एक तरह सेंटर इंस्यूट पर आया होगा हमारी नेक्स्ट नूज से के अफिर रिसेंटली जो हमारी यूनियन मिनिस्टर है ऑफ आउसिंग अर्वन अफेर्स जो हर्दीव सी पूरी उन्हें एक प्रोजेक्ट लॉंच किया है फूर्द स्कील ट्रेनिंग अप तो कंस्रक्शन वर्कर्स कॉल्ड निपून स्कील अभी नए स्कीम लॉंच किये है निपून ऊके और यह जो स्कीम है वो किल लोगों के लिए है कंस्रक्शन वर्कर्स के लिए उनको स्कील प्रोजट करवाइगी यह स्कीम के अंडर मैं अगर हम इस स्कीम के अंदर डीटेल के अंदर चर्चा करें तो यह अपी रिसेंटली जो हमारी इंडेन मिनिस्टर है हाउसिक अरबन अफेर्स के जो हर्दिपसी पूरी उन्हें लॉंच किया है एक स्कीम निपून उसका फूल फॉर्म है निस्थान इनिस्टिव फूर्द प जो क्याने ताम परता है तो दीन अलंतों यह जना निस्थर अर्बन लाइवलिवड ऋमीशन यह स्कीम के अंदर में ये सब स्कीम है निपून स्कीम निस्थाल प्रोंमोटींग द अफ्सकील और निर्없이 का केरीए और दोनों स्केम मीनिस्ट्री फाउसिंग और बना अफयर्स की है तो इस खीम को स्कीमिर्टकर की मिनिस्ट्री फाउसिंग औरॉङर साथ पातनाशिब किये है निसनल स्किल लेल उपन कॉर्पोरेशन जो मिनिस्ट्य आफ स्किल लिवेल आपいます in के अंडर में काम करती है तो यहां पे जो निर्माण वरकर को जो अपकिलिंग करने की लिए जो स्किलिंग करें वह कौन से संधार करेगा निसनल स्कील लेफिक लो और इंटर्विनर्शिप के अंडर में काम करती है तो यहां पर यह निपून यह जो स्कीम है उसको लॉंज करने का एम क्या है तो ट्रेंग तो मोर देन वन लाग कंसरक्शन वरकर्स तुरूद फ्रेश किलिंग एंड अप स्कीलिंग प्रोग्राम इंड पूर्वाइड देम इन दो फॉरेंड कंट्री तो यहां पर इस निपून प्रोग्राम के माधियम से निपून स्कीम के माधियम से एक लाग से भी ज्यादा कंसरक्शन वरकर को फ्रेश किलिंग उसको किस तरीके से अपना काम करना चाहिए उस बारे में स्कीलिंग प्रवड़ की जाएगी और जो अल्ड़ी वह काम करता है वह जिस तरीके से काम कर रहा है उस वह अपने काम को किस तरीके से बहतर बना सकता है तो वह दो स्कीलिंग यहां पर प्रवड़ की जाएगी इस स्कीम के अंडर में और उसके लाबा उनको फॉरेंग कंट्रीज के अंदर भी भीजा जाएगा स्कीम के अंडर में है रेइट ओके एपर इस निप्ब५ूल स्कीम के अंडर में ठीनिंग की जाएगी तो ट्रेंनिंग 3 अमग्रेंद प्रूर किजाएगी बना मत्रेंग्र्वलेंग ट्रेंग सुछ prior learning in the construction site कि कोई भी construction site है वहापे कोई भी construction worker काम करने के लिए आता है तो उसको सबसे पहले तो उसको क्या काम करना है क्या काम करना है उसके बारे में पूरी एक information वो कैसे करना है थोड़ी से practical approach उसको कैसे करना है वो सब यहाँ पर सेखाया जाएगा तो training through the recognition of the prior learning in the construction site second training to the fresh killing by plumbing in infrastructure sector skill council यहाँ पर देखो government के त्वारा बहुत ही जगह जगह पर sector skill council establish किये गए SSC यहाँ पर जो workers होते हैं उनको particular trade के अंदर particular stream के अंदर यहाँ पर उनको ट्रेनिंग practical training प्रवड़ की जाती जैसे ITS के अंदर कैसा यहाँ पर ITS के अंदर theoretical knowledge भी प्रवड़ की जाता है लेकिन यह जो sector skill council होता नहीं यहाँ पर प्रेक्टिकल training प्रवड़ की जाती है तो यहाँ पर plumbing और इंफार्चर के अंदर यह fresh killing प्रवड़ की जाएगी sector skill councils के अंदर तो second यह initiative है थर्ड कि international placement मिलेगा through industries builders और contractor कि अगर कोई eligible contractor eligible कोई worker है कि जो एकड़म skilled worker बन सकता है तो उनको international placement मिलेगा तो यहाँ पर निपून स्किम के माध्यम से को ट्रेंड किया जाएगा और उसके लिए ministry of housing and urban affairs ने ministry of skill and entrepreneurship के साथ partnership की है क्योंकि national skill and urban corporation जो ministry of skill and urban inter-minister के अंदर पर काम करता है वही संसा उन लोगों को यह team माध्यम से training प्रोबैड करवाईगी तो target क्या रखा गया है कि 80,000 construction workers को यह construction site के उपर prior learning प्रोबैड की जाएगी 14,000 candidates को यह skill sector council के माध्यम से training प्रोबै की जाएगी और 12,000 people को यहाँ पे international placement मिलेगा यह निपून स्कीम का target रखा गया है ओके तो निपून स्कीम के बारे में के target क्या रखा गया है ओके और मिनिस्टर आउसी के बात करें तो इने मिनिस्टर कौन है हर्दिपसी पूरी और उसके आज की सभी निउस के अंदर आपको बहुत ही अच्छी से समझ में आयो होगा तो थैंक यू फ्रेंड्स बाइं